एग्जाम्पल है 1.10, पेज नंबर है आपका 20 पे। क्वेश्चन में कहा गया 1 gram of non electrolyte solute dissolve in 50 gram of benzene lower freezing point of benzene by 0.40 K। देखिए आपको क्या दे रखा है यहाँ पे, सॉल्यूट के रूप में है आपका यहाँ पे 1 ग्राम इलेक्ट्रोलाइट और सॉल्वेंट जिसमें डिसॉल्व कर रहे हैं वो क्या है, बेंजीन। यानी कि देखिए मैं आपको अलग से समझाता हूँ बच्चों, ये जो सॉल्व सॉल्वेंट है वो यहाँ पे सॉल्वेंट कौन है आपका, बेंजीन है। इसका कितना मास दे रखा है यहाँ पे 50 ग्राम, और जो इसमें डिसॉल्व कर रहे हैं बच्चों यहाँ पे वो है आपका नॉन इलेक्ट्रोलाइट, जिसका वेट कितना दे रखा है 1.00 ग्राम। अब देखिए ये एक बात ध्यान रखना, सॉल्वेंट और सॉल्यूट इसके जब भी वेट को लिखेंगे W2 से, मोलर मास को लिखेंगे M2 से, और सॉल्वेंट को हम W1 और मोलर मास को किससे लिखेंगे M1 से। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को करा देता हूँ। तो पहले आप ये देखिए कि आपके पास क्या क्या चीज़ गिवन है। सॉल्यूट के मास को मैंने बताया, सॉल्यूट के मास को 2 यानी कि W2 से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। और क्या चीज़ गिवन है आपको, फिर वेट किसका गिवन है बच्चों यहाँ पे, बेंजीन यानी कि सॉल्वेंट का, उसको W1 से लिखेंगे। फिर आपको फ्रीजिंग पॉइंट गिवन है, फ्रीजिंग पॉइंट को डेल्टा टी एफ से रिप्रेजेंट करते हैं हम। तो ये आपको इतनी चीज़ गिवन है। अब फाइंड आउट क्या करना है, अच्छा एक चीज़ और गिवन है, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट जिसको हम के एफ बोलते हैं, तो ये भी आपको यहाँ पे गिवन है। अब हमें निकालना है मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। तो देखिए मोलर मास ऑफ सॉल्यूट को हम लिखेंगे एम टू से। अब ये फॉर्मूला देखिए बच्चों किस तरीके से निकला, उसको फाइंड आउट करो। ये बच्चों यहाँ पे जो एफ है वो नीचे को लिखा हुआ है इस तरीके से, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, आप सही कर लीजिएगा। ये फॉर्मूला किस तरीके से आया देखिए हम समझते हैं। यहाँ पे डेल्टा टी एफ का फॉर्मूला हमारे पास होता है के एफ इंटू एम, एम को बोलते हैं मोललिटी, और मोललिटी का फॉर्मूला होता है आ, क्या बच्चों, <clears throat> moles of solute upon weight of solvent in KG, mass of solvent in KG. तो डेल्टा टी एफ को हम ऐसे लिखेंगे, के एफ ऐसे रहा, और एम को लगाएंगे मोल मोल्स ऑफ सॉल्यूट निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है गिवन मास, गिवन मास को लिखते हैं W two upon molar mass M two, और अपॉन मास ऑफ सॉल्वेंट को लिखेंगे डब्ल्यू वन, और के जी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे थाउजेंड से डिवाइड कर लेंगे। इसको थोड़ा सा हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करके ये थाउजेंड बच्चों कहाँ चला जाएगा ऊपर, और एम टू कहाँ जाएगा नीचे, तो ऊपर हो जाएगा आपका डब्ल्यू टू इंटू थाउजेंड, और नीचे कितना आ जाएगा बच्चों आपका यहाँ पे डब्ल्यू वन पहले से ही है, इंटू कितना आ जाएगा एम टू। अब अगर हम इससे एम टू निकालते हैं तो एम टू की वैल्यू कितनी आ जानी है आपकी के एफ W two into thousand और डिवाइड में ये कितना आ जाएगा, delta T, delta T F into W one. यानी कि जो मैंने यहाँ पर डायरेक्टली लिख रखा है वो मैंने आपको निकाल के दिखाया कि किस तरीके से ये फॉर्मूला आया, लेकिन आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप इसके लिए डायरेक्ट फॉर्मूला देखिए ये लिखा हुआ है, आप इसको डायरेक्ट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये तो मैंने आपको करके बताया कि किस तरीके से फाइंड आउट किया। अब बहुत सिंपल है, अब तो हमें यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, वैल्यू लगानी है। के एफ की वैल्यू आपको दे रखी है, डब्लू टू की वैल्यू आपके पास वन ग्राम है, थाउजेंड है ही, delta T F, delta T F हमारे पास कितना है जीरो पॉइंट फोर जीरो और डब्लू वन है। बस इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो कैलकुलेट करके ये जो आपसे पूछा गया था कि मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, तो ये मोलर मास ऑफ सॉल्यूट के लिए फॉर्मूला आपके पास आ गया, वैल्यू सॉरी।